पापा की पड़ियों की कोई गजब का नामी जन्य देखने के बाद आप भी यही बोलोगे अब यहाँ पर वाटर लीलिस की मजबुती चेक क्या जा रहा है हाँ मैडम जरह हमें भी तो चेक करके बताओ पत्तों की मजबुती कितनी है अब इस पापा की पड़ी को देखो मस इंस्टागाम रिल्स बना रही है हाँ मैडम बहुत बढ़िया यह क्या हो गया अब इस पापा की पड़ी को देखो जो मस थोकर स्कुटी चलाने लगती है पर यह क्या ये तो अपने पापा को ये स्कूटी से ठोक देती है साइद इस मैडम को ट्रेनिंग ले लेनी चाहिए थी अब यहां मस एक्सेसाइड चल रही होती है हाँ मैडम वेरी गुड सब को करना चाहिए चलो कम से कम एक तो समझदा निकली अरे अब यह क्या हरकत कर रही हो मैडम चोटी बच्ची हो क्या क्यों करवा लेना बेच जती अगर आपको इस वीडियो के पाट टू चाहिए तो कमेंट करो यार कुछ कमाल के लाइफ है जो आपके डेले लाइफ को बहुत ही आसान बना देंगे और थोरा धागा अपने उंगली में कुछ इस तरह से लपेट लेना है फिर आरपार कियो हुए धागे को कुछ इस तरह से खिचोगे तो आपके अंगोठी बाहर आ जाएगी लेकिन ध्यान रखना सुई को अंगोठी की जगर उंगली से ही आरपार मत कर देना गज़ाब बेज़ती है सेकेंड ट्रीक तो और भी मस्त है कई बार तार को छिलने में दिक्कत आती है तो इसकी लिए सिंपली एक नेल कटर को लेकिए कुछ इस तरह से निकाल लेना है और सिंपली वायर को कुछ इस तरह से फसा कर खिच सकते हो और अगर नेल कटर ना हो तो आप इस काम को इस्टेपलर से भी कर सकती है बस आपको इस्टेपलर का पिन निकाल लेना है अब बरते हैं सबसे जबरदर्ष ट्रिक्योर अगर आप भी कपरे को कुछ इस तरह से चुटकी में फोल्ड करना चाहते हो तो सिंपली कपरे को फैला कर तीन पॉइंट बना लेना है फिर ए और बी को एक एक हास से पकर लेना है और फिर सी से मिला कर इस तरह से रख देना है आपका कपरा एकदम के लिए लिए फोल्ड हो जाएगा